आज मैं आपको जामुन के शॉर्ट्स बताने जा रही हूं जो बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और आपको कुछ नया पीने का मन कर रहा हो तो इस रिंग को आप बनाएं और एक बार जरूर ट्राय करके टेस्ट करें तो चलिए वीडियो देखते हैं कि इसे कैसे बनाते हैं शॉर्ट्स बनाने के लिए हमें जामुन की जरूरत है और उसके साथ ही 20-25 पुदीना पत्ता एक नीबू दो से तीन चमच चीनी बहुत सारे बर्व के टुकड़े आधा चमच नमक टेस्ट को मेंटेन करने के लिए औ और डेकोरेशन के लिए मैंने नीबू कर रास एक प्लेट में निकाला है काला नमक और काश्मिरी लाल मिर्च इतनों को मिला देंगे तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं सबसे पहले जामुन का पल्प निकालेंगे और बीज अलग कर देंगे इस तरह सारे पल्प हम निकालेंगे यह बहुत ही आसानी से निकल जाएंगे क्योंकि जामुन सॉफ्थ होते इस तरह हमने जितने मात्रम में तयार करनी है उतनी जामुन को बीज निकाल लिया है चलिए अब एक मिकसर जार लेते हैं इस मिक्सर जार में जामुन के पल्प डाल दियें, क्रश आईस डाल दूँगी, साथी, चीनी, मेठा आप अपने टेस्ट के अकोडिंग डालेगा, उधीना पत्ता भी डाले हैं, आदा चमच, काला नमच, एक निबू करस, अब इन सभी साथ ग्रियों को एकदाम स्मूथ पेस्ट बना लूँगी, फाइन पेस्ट हमारा तयार हो गया है, अब चलिए, सर्फ करने के लिए प्रेपरेशन करते हैं, सबसे पहले काश्मरी लाल मिर्च और नमक को मिक्स कर लूँगी अच्छी तरह, ध्यान रखिएगा, क कप के रिम में नीबू करस लगाऊंगी, अब इसमें पाउडर लगा दूँगे, अब इस जामून के ट्रिंग को कप में डाल दूँगे, डेकोरेशन के लिए इसमें कुछ स्लाइस जामून के काटके डाल दूँगी, और पुदीना के पत्ते हैं, अब इसमें बहुती भी डेकोरेशन के लिए लगाऊंगी, इस तरह फ्रेंट्स हमारा जामून शोट्स तयार है, यह बहुत ही कम समय में बन जाता है, आप इसे एक बर जरूर ट्राइ करें, और बताईए कमेंट करके कि आपको इसका टेस्ट कैसा लगा, फिर मिलती हूं न बस्त्रही ए धन्यवादी.